है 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 कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे आपकी इंवेस्टिंग जर्णी अच्छे तरीके से चल रही होगी आज हम बात करेंगे जी एस पी यानि यह गुजराथ स्टेट पेट्रोलियम लिमिटेड स्टॉक देबारे में और इसका टेक्निकल एनलेसिस करने वाले हैं अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो को लाइक और सेयर करना न भूलें टेलिग्राम का निक डेस्क यहाँ पर आपको क्या नज़र आएगा मंतली चाट पर स्टॉक ने डबल टॉप बनाया भल टॉप कह सकते हैं को रिकिए हुआ है लेकिन अब देखना यह है कि यह क्या नेखलाइन ब्रेक कर पाता है नेखलाइन कहां पह crystal यह चैनल यहाँ पर हैं यह नेकलाइन बंती है ठीक है लेकिन अभी हम इतना निगेटिव नहीं होंगे क्योंकि स्टॉक अभी मॉविंग एवरिस के सपोर्ट पर है यहां से सपोर्ट ले रहा है और एक सपोर्ट यहां पर भी बनती है दोस्तो 66 रुपए या 60 रुपए के आसपास यह सपोर्ट बन जाती है ठीक है तो हम इतनी जल्दी वेरिश नहीं हो सकते अभी थोड़ा सा स्टॉक को देखना होगा यह मैं एक ट्रेंड लाइन डाल रहा हूं जी हां इस ट्रेंड लाइन को रिशिस्टन्स के रूप में स्टॉक ले रहा है यदि स्टॉक यहां से आपको नीचे जाता वुआ नजर आएगा तो आपका जा समी पर ने कक्यों जाएगी कि तो फिर मिशेनों लेकिन और स्टॉक यहां से यहां से इस तरह और इस तरह और यह इस तरह जाएगा तो फिर डबलू पैटन बन जाएगा यानिके डबल बॉटम बनेगा और यहां पर डबल टॉप बन सकता है यानिके दोनों स्थिति इस स्टॉक में क्रियेट हो सकती है तो आपको नजर रखनी है कि क्य इस्तिति इसमें बनेगी, जब तक ये trend line break नहीं होती है, हम entry के बारे में नहीं सोचेंगे, ठीक है, एक बार weekly chart पर भी discuss करेंगी, जी हाँ, तो weekly chart पर भी आपको वही स्तिति नज़राएगी, कि stock एक range में फसा हुआ है, यहाँ पर ये range है, इस रेंज में स्टॉप गोंग रहा है कोई खासा मुवमेंट स्टॉप में देखने को नहीं मिला यहां डबल बॉटम बना था यह आपने लिया होता तो सायद आपको कुछ प्रॉफिट हो जाता है अब बात करते हैं डेली चार्ट पर देखेंगे क्या इस्तिती बनेगी और जिन लोगों ने अल्रेडी एंट्री ले रखी है उनके साथ उन्हें क्या करना सी है उसके बारे में डिस्कस करते हैं तो मैं अगर अपनी सलहा की बात करूं तो जब तक स्टॉक 260 के उपर है तब तक आप उसको सेल ना करें अगर आप छोटे मोटे लॉस में हैं एक दो पर ना को बार बार ठीक करने से अच्छा है ना ही बदल समझ रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि इस स्टॉक में अभी छेद हो चुका है अभी हम इसमें एवरेज भी करेंगे कुछ रिटन नहीं मिलेंगी हो सकता है पता नहीं कब तक इसमें फंसे रहें एक यह चैन है अगर मैं यहां से टाइम देखों इसका तो यह हो सकता है कि 2000 अगले साल जाकर के ब्रेकाउट दे संभावना है कि अगले साल ब्रेकाउट दे मैं यह नहीं कह सकता कि कल नहीं दे सकता दस दिन वाद नहीं दे सकता लेकिन जो अनुमान है उसके हिसाब से हो सकता है अगले एक साल के ल फिर 273 फिर 260 इस तरह से हो सकता है स्टॉक घूंगता रहें तो मैं सला करूँगा कि स्टॉक में अगर छोटा लॉस है तो आप इसे अबॉइड कर दें और स्टॉक किसी और स्टॉक को पकड़ ले यानि कि किसी और नाव में चले जाए इसमें जो बुलिस संभाब ना बनेगी यानि कि स्टॉक के ऊपर जाने की वो अगर यहीं पर आसपास में ब्रेक आउट करेगा तो 310 के ऊपर इसमें एक खरिदारी का मौका बन पाएगा नहीं तो स्टॉक अवर्ड करने की सला रही तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए सभी क दर्डराद राम्राद